नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है गोलुबस इस चैनल पर आपको मिलती है कॉम्प्टिटिव एक्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए हेलफुल वीडियो तो यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को जरूर करें ताकि आने वाली सभी इंपोर्टेंट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहें तो दोस्तों पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था इंडेस्ट्री ऑफ इंडिया एंड मिनरल रिसोर्सेज जो की लेक्चर नमबर फोर था अब हम लेक्चर नमबर फाइव मे दिसक्स करने वाले हैं नेचुरल वेजिटेशन एंड नेशनल पार्क्स तो चलिया शुरू करते हैं फोरेस्ट इस अ सिस्टम इन विच फ्लॉरा एंद फोना इंटरलिंक विद इच अधर इन नेचुरल हैविटेट अगर्डिंट विडलाइव प्रोटेक्शन एक्ट नेचेविटेशन एंडिया नेचनल पार्क्स, 18 विश्फेर्स, 515 विडलाइव सेंचुरीष प्रोजेक्ट ताइगर प्रोजेक्ट ताइगर की सुरुवात 1974 से हो गई थी और एप्रॉक्सिमेटली 48 ताइगर रिजर्व हाल में प्रिजेंट हैं इंडिया में प्रोजेक्ट एलिफेंट प्रोजेक्ट एलिफेंट की सुरुवात 1975 से हुई और आज के समय में 27 एलिफेंट रिजर्व इंडिया में मौझूद हैं प्रोजेक्ट कोकोडाइल जो की स्टार्ट हुआ था 2008 में और आज के समय में 6 क्रोकोडाइल रिजर्व इंडिया में मौझूद हैं 1987 में फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट सुरू की गई थी जो की रिपीट होती है हर दो सालों में अकॉर्डिन तो रिपोर्ट 2015 तोटल फॉरेस्ट कवर इंडिया इस 7,673 स्क्वेर किलोमेटर जो की 21.34% कॉंट्रिबूट करता है इंडिया के जोग्राफिकल एरिया में से आपर इस तो पर संट ओंडिया वियुड़ की अनुसार स्कॉंट काव्र इस 2018 में अच्वेर्ण थी जोग्राफिकल इंडबूट प्र्डिन रिपीट की था इंडिया कर्वार्ण 3775 स्क्वेर किलोमेटर इंक्रीज हुआ है जबकि 3645 स्क्वेर किलोमेटर कट डाउन इंडिया और पर्प्रस ऑफ अर्गनाईजेशन सहरी करण के उद्देशे से 3645 स्क्वेर किलोमेटर कट किया गया है इस दिफोरेस्टेशन डिरेक्टली अफेक्ट ग्लोबर बॉर्मिंग, शोल एरोशन और नंबर अवस्पीसीज बिकम इन देंजर तो चलिए बात करते हैं इंडिया के 18 बायोस्फियर रिजर्व्ज नीलकिरी बायोस्फियर रिजर्व करनाटका नोक्रोक बायोस्फियर रिजर्व मेगाले शिमलीपाल बायोस्फियर रिजर्व ओडिशा गल्फ अफ मननार तमिलनाडू सुन्दर्बन बायोस्फियर रिजर्व वेस्ट प्रेंगोल अगस्थ्या मलाई केरला पना बायोस्फियर रिजर्व मध्यपरदेश पंचमारी बायोस्फियर रिजर्व मध्यपरदेश लंदा देवी बायोस्फियर रिजर्व उत्रांचल या उत्राखन देबंग अर्माचल पर्देश दिप्रू बायोस्फियर रिजर्व आसाम मानस बायोस्फियर रिजर्व आसाम कोल्ड डेजर्ट वेस्टन इमाचल पर्देश रन अफ कर्च गुजराथ कंचन जंगा बायोस्फियर रिजर्व सिक्किन शीष चलम हील्स अंदर्प्देश अमर कंटक अच्चना कमर बायोस्फियर रिजर्व मध्यपर्देश और च्छतिजगर्ड दोनों में इसका एडिया जो है तच होता है ग्रेट निकोवार अंडमान एन निकोवार नैशनल पार्क्स ओफ इंडिया बल पक्रम यह इस्टेबलिश हुआ था 1986 में और यह मौजूर है मेगाले फेमस है यह मैडिसिनल हर्ब्स के लिए हैमिस नैशनल पार्क 1981 जमू एं कास्मिर एंड वेमस पुड्ड़ छो लपर हजारिबाग नशनल पर्क मिश्छ इंट ज्ञार्गंट अभी टे रेकल मीज हाब। काबूल लाम जाव नियू श्मानिपूर यट मीजिय। बनरगटा नेशनल पार्क, स्टेबलिज इन 1986, इन करनाटका, एंड फेमस फॉर टाइगर, लाइन्स, एंड एलिफेंट्स, बांधीपूर नेशनल पार्क, स्टेबलिज इन 1974, और ये वी करनाटका में ही है, गिर फॉरेस्ट, स्टेबलिज इन 1965, इन गुजरात, एंड फेमस फॉर एसियाटिक लाइन्स, ब्लैक बक नेशनल पार्क, स्टेबलिज इन 1976, ये भी गुजरात में है, एंड फेमस फॉर ब्लैक बक, दुद्वा नेशनल पार्क, स्टेबलिज इन 1977, दुप थैमस पॉर श्वेश्प, दिर ए लोगॉत्व गंगोत्री नेशनल पार्क, स्टेबलिज इन 1989, इन उत्राघ्थरण दक्त्राइबलिज इन 1981 in Jammu and Kashmir and famous for Kashmiri stag popularly known as hangul Kajiranga National Park established in 1974 in Assam and famous for one-hole rhinoceros Daraa National Park established in 2004 in Rajasthan and famous for Desert Wolf and Cheetah Jim Corbett National Park established in 1936 in Uttarakhand and famous for Tiger and Elephants Manas National Park established in 1990 in Assam and famous for one-horned rhino Malam National Park established in 1978 in Goa and famous for flora Marayan National Park 1980 in Gujarat and famous for Kural police Great Himalaya Himalayan National Park established in 1984 in Himachal Pradesh and famous for its Pona Kanha National Park 1955 in Madhya Pradesh and famous for tigers Madhav National Park established in 1959 in Madhya Pradesh and famous for tigers Mahatma Gandhi Marayan National Park established in 1983 in Andhwan and Nicobar and famous for coral reefs Types of Forest Tropical Evergreen Forest Tropical Deciduous Forest Tropical Grassland Forest Arithorny Vegetation Tidal Forest Tropical Evergreen Forest Tropical Evergreen Forest Tropical Evergreen Forest This type of vegetation mainly found Western Ghats and Eastern Ghats Antman and Nicobar, Lakshadip, North East India and in Himalayan region This vegetation receive annual rainfall 250 cm. Its main variety are Bamboos, Walnut, Jamun. Its average height is 60 m. Tropical Deciduous Forest Tropical Deciduous Forest This type of forest in two categories are two parts of the two categories. First is Wet Deciduous Jis May 200 cm. And second part is Dry Deciduous Jis May 100 cm. 150 cm. Rainfall Annually This type of vegetation mainly found in Uttarakhand Uttar Pradesh, Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, Chhattisgarh And the main variety of trees are Sal, Teak and Oak. Tropical Grassland This type of vegetation mainly found in Deccan Plateau which receive annual rainfall 100 cm. The main variety of vegetation are Grass, Mosses, Lichen, Helgai and Fungi. Arid Thorny Vegetation Mainly found in Rajasthan, Gujarat, Western Punjab and receive annual rainfall 50 cm. The main variety are Babool, Cactus and Palms. Tidal Forest This type of vegetation found in coastal areas of India which receive water from river and ocean. The main variety are Mangrove, Coconut, Sundari. So these are the main areas of the forest in India. Now let's discuss a little bit of Himalayan vegetation. Himalayan vegetation This vegetation changes according to altitude. At 1500m Tropical Evergreen Forest Like Bamboo and Walnut At 2500m Temperate Forest Like Devdar, Parch and Maple At 2500m to 4500m Alpine Forest Like Chir, Sanover and Blue Pine At 4500m to 4800m Tundra vegetation found Like Grass, Elgai, Lichen, Fungi So friends, today's topic is our topic here. We have discussed the topic of India's natural vegetation and national park. We have not talked a lot about the exam So we have discussed the topic of Indian geography Also we have discussed the next study लेक्चर नमबर टू रेलवे नेटवर्क पोर्स एंड नेशनल हाईवेज इसके बार हमने डिसकस किया था माउंटेंज प्लैट्यू एंड पॉलकेनोज देन हमने डिसकस किया है पिछले लेक्चर में इंडस्ट्री ओफ इंडिया एंड विंडरल रिसोर्सेज और आज हमने अपना लेक्चर नमबर फाइब कम्प्लीट किया है नेच्छरल वेजिटेशन एंड नेशनल पार्क्स तो दोस्तों यदि आपने पिछले लेक्चर नहीं देखे हैं तो आप जरूर देख लीजेगा और लेक्चर नमबर फाइब हमारा आज कम्प्लीट हुआ है नेक्ट लेक्चर जो हमारा हुआ लेक्चर नमबर सिक्स वह होगा एटमोस्फियर एंड क्लाइमेट मैं उम्मीद करता हूं गुलुवस की तरफ से दिया गया या वीडियो आपको संदाया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और यदि आपके मन में कोई प्रस्ट नहें या कोई सुझावा आप हमें देना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजेगा और आगे की अबडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद